Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator and welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे मैंने क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों में ही फुल स्कोर करा in chemistry. Even in class twelfth मेरे हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स आए थे chemistry में। तो chemistry में स्पेसिफिकली मैंने क्या क्या चीज़ें फॉलो करी थी, कैसे मैं फुल स्कोर कर पाई थी, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। उससे पहले अगर आप क्लास टेंथ में हो और आप कोई भी बैच ढूंढ रहे हो अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप करने के लिए, तो हम लोगों ने Nipun Batch लॉन्च कर दिया है, तो आप इसे परचेस कर सकते हो। प्राइस इसका फाइव नाइन नाइन ही है सिर्फ, अगर आप कोड यूज़ करोगे वाई नाइन सिक्सटीन। इस बैच में हम आपको बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं जो आपको किसी और बैच में नहीं मिलेंगे। क्या क्या है वो फीचर्स? तो देखो, सबसे पहले आप लोगों को लेक्चर्स चाहिए, राइट, पढ़ने के लिए, तो यहाँ पर वो लेक्चर्स आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे। इसके बाद वर्कशीट्स हम लोग यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। ये जो वर्कशीट्स हैं इनमें आपको सारे टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। We have given MCQs, assertion reason, case based questions, two markers, three markers, five markers, सारे टाइप के क्वेश्चंस इन वर्कशीट्स में इंक्लूडेड हैं और ये चैप्टर वाइज हैं। और इन वर्कशीट्स के हम आपको लाइव सोल्यूशंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, खुद से हम इनको लाइव आपके सामने सॉल्व करवा रहे हैं। जो भी डाउट्स आते जाएंगे वो भी हम यहाँ पर लेते जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर पंद्रह सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पर भी इन पंद्रह सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स का लाइव हम सोल्यूशन कराएंगे। डाउट सॉल्विंग सेशंस अलग से होंगे कि स्पेसिफिकली अगर कोई डाउट है आप लोगों के तो उनको हम अलग से डाउट सॉल्विंग सेशंस में सॉल्व करेंगे। इसके अलावा हैंड रिटन नोट्स जो कि हम टीचर्स ने खुद से आपके लिए बना रखे हैं वो यहाँ पर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं एट this price, इतना कम प्राइस है। और ये भी अगर आप Y nine sixteen code use करोगे ना तो आपको अप्रॉक्सीमेटली फाइव एट फाइव रुपीज़ का पड़ जाएगा। सो बहुत ही कम प्राइस में आपको ये बैच मिल रहा है। So definitely go for this batch. वैसे हमने एक और बैच भी लॉन्च करा है, Pragati Batch, जिसका प्राइस थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है। अगेन कोड यूज़ करोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। बट Pragati Batch में ना लिमिटेड फीचर्स हैं, क्योंकि इसका प्राइस कम है तो फीचर्स भी लिमिटेड हैं। यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज लेक्चर्स तो मिलेंगे ही, इसके अलावा आपको ई बुक्स हम प्रोवाइड करेंगे इसमें, और हैंड रिटन नोट्स यहाँ पर हैं। बट यहाँ पर worksheet, sample question papers, doubt solving sessions नहीं है, इसीलिए I will highly recommend कि आप लोग Nipun Batch खरीदो, क्योंकि यहाँ पर भले ही इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है बट इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं। ये फीचर्स ना आपको इस प्राइस में कहीं और नहीं मिलेंगे, इतने की एक बुक भी नहीं आएगी अगर आप दस सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स की बुक खरीदोगे तभी भी। तो यहाँ पर तो हम पंद्रह प्रोवाइड भी कर रहे हैं पेपर्स, सोल्यूशंस भी दे रहे हैं लाइव। इसके अलावा डाउट सॉल्विंग सेशंस भी हैं, वर्कशीट्स भी हैं, खुद के बनाए हुए हैंड रिटन नोट्स भी हैं, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। So go for this batch. Adda247 की ऐप डाउनलोड कर लो, के टेन सेक्शन पे चले जाओ, Nipun Batch आपको मिल जाएगा एंड कोड वाई नाइन सिक्सटीन आप लोग अप्लाई कर देना, ठीक है। चलिए।
अब देखो chemistry की स्ट्रैटेजी की अगर हम लोग बात करें ना, तो chemistry में मेनली जो क्वेश्चंस आते हैं वो थ्योरी से आते हैं, ठीक है। इसके अलावा रिएक्शंस हैं बहुत सारी, तो रिएक्शंस तो आती ही आती हैं। जैसे क्लास ट्वेल्थ में तो और भी ज़्यादा रिएक्शंस हैं, क्लास टेंथ में तो हमारी लिमिटेड ही रिएक्शंस हैं, ठीक है। तो जितनी भी लिमिटेड रिएक्शंस हैं उनको हमको प्रैक्टिस करना है। और क्लास टेंथ में स्पेसिफिकली ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं कि क्या ऑब्जर्व आप कर रहे हो जब ये चीज़ इसमें ऐड हो रही है, तो हमारा ऑब्जर्वेशन यहाँ पर पूछा जाता है, ठीक है। सो थ्योरी की प्रिपरेशन तो बहुत सिंपल है, आप कोई भी लेक्चर जब अटेंड कर रहे हो तो आपको बहुत अच्छे से थ्योरी समझाई जाती है। इन केस कोई पॉइंट मिस आउट हो जाता है तो आपके पास एनसीईआरटी है, रेफरेंस बुक है, आप रीड कर लो, ठीक है। तो आप थ्योरी के लिए रीडिंग करो एंड ऑल्सो जो भी टीचर्स पढ़ा रहे हैं उसको सुनो। सो थ्योरी तो यार आसानी से डन हो जाएगी। इसके बाद है हमारे पास रिएक्शंस। तो रिएक्शंस की प्रैक्टिस हमको कैसे करनी है, तो आपको रिटन प्रैक्टिस करनी है, बार बार रिएक्शंस को लिखना है। बहुत सारे बच्चे ऐसा सोचते हैं कि बस रिएक्शन को देख लिया है काम खत्म, बट नहीं, रिएक्शंस की जब तक आप रिटन प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। सो रिएक्शंस की रिटन प्रैक्टिस करनी है। ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चंस, इसमें कुछ चीज़ें आपको रटनी पड़ती हैं, जैसे कॉपर सल्फेट का कलर क्या है तो रटना पड़ेगा ना कि ब्लू है। इसके बाद अगर इसमें मैंने आयरन की नेल डाल दी है तो फेरस सल्फेट बन गया जो कि ग्रीन कलर का होता है। तो यहाँ पर यही ऑब्जर्वेशंस पूछे जाते हैं कि क्या कलर चेंज है, कौन सी गैस इवॉल्व हो रही है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखनी होती है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास डिटेक्शन टेस्ट भी पूछे जाते हैं, ठीक है। सो डिटेक्शन टेस्ट जो हैं वो भी आप लोगों को देखने हैं। जैसे क्लास टेंथ की अगर मैं बात करूं तो हाइड्रोजन गैस का और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का मेनली इन दोनों का ही डिटेक्शन टेस्ट पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्लास टेंथ में एक्स वाई जेड टाइप के क्वेश्चंस भी हैं। तो एक्स वाई जेड टाइप के जो क्वेश्चंस हैं कि एक्स और वाई आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, जेड बन रहा है, है ना। तो यहाँ पर एक्स वाई जेड को आइडेंटिफाई करो कि ये क्या है, कुछ आपको कंडीशंस गिवन रहेंगी, उसके बेसिस पे ये क्वेश्चंस बनते हैं। These are simple. अगर आपने रिएक्शंस पढ़ी हैं, थ्योरी पढ़ रखी है, तो इन क्वेश्चंस को आप आसानी से कर लोगे, ठीक है। तो इसमें कुछ ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं है। तो रिएक्शंस की मैंने बता दी है आपको कि रिटन प्रैक्टिस करनी है। Written practice is very very important. आपको ऐसा नहीं सोचना है कि बस रिएक्शन है, ठीक है, देख लिया, हो गया, काम खत्म। नहीं, you have to write it, ठीक है। कॉपी में लिखना है और अच्छे से बार बार प्रैक्टिस करनी है कि अगर हमारे पास सोडियम क्लोराइड है, इसकी रिएक्शन पानी के साथ हो रही है, तो क्या तीन प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, इस प्रोसेस का नाम क्या है, क्लोर एल्कली प्रोसेस, नाम क्यों रखा गया है। तो ऐसे रिलेट करके आपको चीजें याद करनी है, ठीक है। सारे टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, जो आपकी एनसीईआरटी एक्टिविटीज हैं तो एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, तो सारी एक्टिविटी की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। सारे सेशंस मैंने ऑलरेडी इस चैनल पर करा रखे हैं, सारी एक्टिविटीज़ मैंने कराई हैं, एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस कराए हैं, सारे रिएक्शंस अच्छे से प्रैक्टिस कराई हैं, रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चंस भी हमने प्रैक्टिस करे हैं, ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चंस भी करे हैं। तो आप लोगों को सेशंस अच्छे से देखने हैं और एनसीईआरटी की अच्छे से रीडिंग करनी है, ठीक है। चलिए उसके बाद कॉन्सेप्ट क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लास टेंथ की जो chemistry है ना, that is very very simple, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो अगर क्लास टेंथ का जितना भी कॉन्सेप्ट है और क्लास नाइन्थ का, वो आपने अच्छे से अगर क्लियर कर लिया तो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपको बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पर चीज़ें रट लेते हैं, पास हो जाते हैं, कॉन्सेप्ट उनका क्लियर नहीं होता है, तो ऑब्वियसली क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाके उनको बहुत डिफिकल्टी होती है। तो अगर आप बेसिक यहाँ पर अपने क्लियर कर लोगे, जितने भी बेसिक्स हैं वो सारे अगर आपके क्लियर हो जाएंगे, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा, तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपको डिफिकल्टी नहीं होगी, ठीक है। और प्रीवियस ईयर पेपर्स तो यार, चाहे मैं chemistry की बात करूँ, फिजिक्स की बात करूँ, बायो की बात करूँ, मैथ, सोशल साइंस, हर एक सब्जेक्ट के लिए previous year papers most important होते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर अगर कोई बच्चा तीन चार दिन पहले भी कर लेना तो वो आसानी से पास हो जाएगा, सिर्फ अगर वो प्रीवियस ईयर पेपर ही करे तभी भी। तो इसीलिए जब भी आप पढ़ रहे हो ना, तो प्रीवियस ईयर पेपर्स भी साथ के साथ देखो कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, जो मैं पढ़ रही हूँ रेलिवेंट भी है या फिर नहीं। तो प्रीवियस ईयर पेपर्स को भी आपको अच्छे से एनालाइज करना है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। और last and most important tip is revision. आपको बीच बीच में चीज़ें रिवाइज करनी है। अगर फर्स्ट चैप्टर आपने दो महीने पहले कर लिया था तो ऐसा नहीं है कि उसके बाद उस चैप्टर को घोस्ट कर देना है कि नहीं अब मैं तुझे देखूंगा ही नहीं, नहीं ऐसा नहीं करना है। You have to keep revising. अगर फर्स्ट चैप्टर आपने बहुत टाइम पहले भी कर लिया था तो इट इज़ हाई टाइम कि अब आप उसको वापस से रिवाइज करो, देखो उसमें क्या क्या चीज़ें थी, ठीक है। तो यहाँ पर रिविजन ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है, आपने नोट्स बनाए होंगे तो क्विकली आप लोग दस बीस मिनट बस दे दो रिविजन को, पूरा चैप्टर खत्म। तो रिविजन करना है, एक चैप्टर कर लिया है तो उसको छोड़ नहीं देना है, उसको भी इक्वल अटेंशन देनी है। इक्वल ना भी दे सको तो कोई बात नहीं, दस बीस मिनट की ही अटेंशन उस चैप्टर को दे दो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यार आप लोगों को डेफिनेटली फॉलो करनी है chemistry में। इसके अलावा जो Nipun Batch है और जो Pragati Batch है आप लोग परचेस कर सकते हो। Y nine sixteen is the code, आप लोग डेफिनेटली यूज कर लेना। So that is it for this lecture. I hope यार ये जो लेक्चर नहीं कहूँगी, छोटी सी जो वीडियो थी वो आपको पसंद आई होगी। अगर आई है सो डेफिनेटली लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक यार अपना ख्याल रखना and all the very best. Bye bye.